Hey guys this is Vinay Shukla welcome back to my YouTube channel तो गाइस आज हम लोग जो बात करने वाले हैं, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और वो हर एक स्टूडेंट के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट हैं, वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को जानने के लिए उत्सुक होंगे कि जो नई शिक्षा व्यवस्था आई है, उसमें कौन कौन से चेंजेस हुए हैं। अगर बात मौजूदा शिक्षा प्रणाली की की जाए तो इसमें कुछ कमियाँ थीं जिसको दूर करने के लिए हमारी New Education Policy लाई गई है। अगर बात शिक्षा प्रणाली की अगर हम करते हैं, मीन्स एजुकेशन सिस्टम की बात अगर करें तो एक बेहतर और सशक्त तथा शिक्षित भारत के लिए जो है इस Education Policy को लाना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि इसमें जो मौजूदा प्रणाली चल रही है उसमें बहुत सारी कमियां थीं जिनको दूर करने के लिए ये New Education Policy लाई गई है। तो हम लोग आइए इसमें देखते हैं कि कौन-कौन से चेंजेस हुए हैं। पहली बात अगर बात करते हैं कि जो Education Policy है वो पहली बार कब लेके आया गया था और इसमें कौन दूसरी बार कब चेंज लाया गया और ये जो अब चेंज लाया गया है वो कौन सा चेंज है, ठीक है। अगर बात करें पहली बार कब शिक्षा नीति लेके आई गई थी तो वो ये लाई गई थी 1968 में। उस समय इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट थी। यहाँ पे लिखा हुआ है, हम लोग पढ़ लेते हैं। First National Education Policy was formulated in 1968 under the government of Indira Gandhi. ठीक है, पहली बार जो शिक्षा नीति लाई गई थी वो लाई गई थी 1968 में। उस समय जो आ, सरकार थी वो इंदिरा गांधी की सरकार थी। ठीक है, दूसरी बार अब क्या हुआ कि 1968 से लेके 1986 तक वही शिक्षा नीति जो है लागू हुई। ठीक है, फिर 1986 में क्या हुआ, राजीव गांधी की गवर्नमेंट थी, वहाँ पे जो है Education Policy जो थी हमारी उसको चेंज कर दिया गया। ठीक है, नई शिक्षा नीति लाई गई। तब से 1986 से लेके अभी तक जो है हमारी जो मौजूदा शिक्षा प्रणाली है वही चलती आ रही है। ठीक है, तो उसको जो है बदलने के लिए जब अगर बात करें बीजेपी की गवर्नमेंट का जब लोकसभा चुनाव था 2014 में, उस समय बीजेपी के मैनिफेस्टो में ये था कि अगर हमारी गवर्नमेंट बनती है तो हम नई शिक्षा प्रणाली को लेके आएंगे, मीन्स New Education Policy को लेके आएंगे। ठीक है, तो उसी के रिगार्डिंग जब बीजेपी की गवर्नमेंट बनी तो 2015 में एक कमेटी का गठन हुआ। उसके जो अध्यक्ष थे वो पूर्व कैबिनेट सचिव थे, उनका नाम था, ये देखिए, उनका नाम था टी एस आर सुब्रमण्यन। ठीक है, इनके अध्यक्षता में 5 सदस्यीय जो है टीम का गठन हुआ। ठीक है, और इस टीम का गठन हुआ कि न्यू जो Education Policy है उसके रिगार्डिंग रिकमेंडेशन दे। ठीक है, फिर क्या हुआ कि एक साल बीत गया और इस बात को जो है ठंडे बस्ते में डाल दिया गया कि जो है बात खत्म हो गई। ठीक, फिर 2016 में, ये देखिए, ये 2015 में था, और यहाँ 2016 में एक नई कमेटी गठित की गई, जिसके जो हेड थे वो थे के कस्तूरी रंगन, ठीक है, ये थे के कस्तूरी रंगन, ठीक है। इनके अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की गई जिसने New Education Policy जो ये हमारी है इसका ड्राफ्ट तैयार किया और सरकार को जो है अपनी रिपोर्ट सौंपी, ठीक है। और वो रिपोर्ट सौंपी गई सरकार को 31 मई 2019 को, ठीक है। ये जो रिपोर्ट सौंपी गई के कस्तूरी रंगन कमेटी के द्वारा 31 मई 2019 को। तो ये दो पॉइंट आप लोगों के लिए जान लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में ये पूछे जा सकते हैं। ये देखिए, पहला पॉइंट हमारे पास है कि जो पहली कमेटी थी वो टीएसआर सुब्रमण्यम की अध्यक्षता में थी और दूसरी जो हमारी कमेटी थी वो थे के कस्तूरी रंगन के, ठीक है। तो हम लोगों ने ये दो चीज़ों को समझ लिया। अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। जब दो हज़ार, अ, 2019 में ये रिपोर्ट सौंपी गई, उसके बाद से अभी कल 29 जुलाई 2020 को इस रिपोर्ट को इस कमेटी के द्वारा जो बनाया गया ड्राफ्ट था उसको जो है कैबिनेट, कैबिनेट द्वारा जो है मंजूरी दे दी गई, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि ये जो इकोनो-, Education Policy है इसमें कौन-कौन से चेंजेस हुए हैं, ठीक है। तो अगर चेंजेस की बात की जाए तो अभी तक स्कूल एजुकेशन की अगर बात की जाए तो हमारे पास अभी क्या था कि टेन प्लस टू, ठीक है, ये एजुकेशन सिस्टम चल रहा था, ठीक है। तो टेन में हमारे बोर्ड होता था और ट्वेल्थ में हमारे बोर्ड होता था, लेकिन अब क्या हुआ कि इस सिस्टम को हटा दिया गया, ठीक है। अब सिस्टम लागू क्या होगा, अब जो सिस्टम लागू होगा वो है five plus three plus three plus four, ये सिस्टम लागू होगा, ठीक है। अब ये समझ लेते हैं कि five plus three plus three plus four क्या है। जो पहला है फाइव ईयर का, इसमें तीन साल प्री प्राइमरी स्कूल है, ठीक है, और दो क्लास है फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है। अब इसमें क्या, इसमें क्या-क्या चीज़ें बच्चों को सिखाई जाएगी, अगर इसकी बात करें तो पहले तीन साल, पहले पाँच साल बच्चों को, क्योंकि बच्चा छोटा होगा, ठीक है, तो इस तरीके से एजुकेशन प्रोवाइड करने की कोशिश की जाएगी कि बच्चा जो है, अ, अपने स्टडी के प्रति, ठीक है, अपने कोर्स के प्रति, अपने जो है शिक्षा के प्रति उसका लगाव जो है डेवलप हो सके, ठीक है। मीन्स जैसे प्ले स्कूल में बच्चों को सिखाया जाता है, ठीक है, खेल कूद के द्वारा, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के द्वारा, तो इस तरीके से बच्चों का जो बौद्धिक और मानसिक विकास होगा उस हिसाब से जो है शिक्षा प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। अब बात करते हैं तीन से पाँच का, ठीक है, थ्री टू फाइव क्लास, ठीक है। इसमें क्या होगा, और इस जो ये स्टेज है इसको हम लोग जो है फाउंडेशन स्टेज बोलेंगे। जो फर्स्ट फाइव ईयर है वो फाउंडेशन स्टेज है, ठीक है।
ठीक है, आप क्लियर, आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब दूसरी बात करके थ्री टू फाइव ईयर, मतलब थ्री टू फाइव क्लास में, ठीक है, इसमें क्या होता है कि जैसे बच्चा अब थोड़ा बड़ा हो गया, अब उसको चीज़ें मतलब थोड़ी थोड़ी समझ में आने लगी, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, इसमें इस स्टेज में बच्चे को साइंस का, ठीक है, मैथ का, सोशल साइंस का, ठीक है, जैसे साइंस का, मैथ का, सोशल साइंस का, ह्यूमैनिटीज़ का, इन सारे ऐसे सब्जेक्ट्स का जो है रूबरू करवाया जाएगा बच्चे को, क्योंकि बच्चा अब थोड़ा मतलब समझ गया है, थोड़ा समझदार हो गया है, थोड़ा समझने लायक हो गया है। तो इसमें क्या होगा कि इन सारे सब्जेक्ट से उसको रूबरू करवाया जाएगा। ये दो चीज़ हो गया। फिर अगला तीन साल जो होगा, ये देखिए, पहला हमारा पाँच साल हो गया, फिर उसके बाद में हमारा दो साल हो, तीन साल हो गया, फिर जो दूसरा तीन साल है उसमें सिक्स टू एट, ठीक है, इसमें बच्चे को यहीं से स्किल डेवलपमेंट के कोर्सेज जो है सिखाना शुरू कर दिया जाएगा, क्योंकि अभी जो मौजूदा शिक्षा प्रणाली है उसमें क्या है, हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो सिर्फ और सिर्फ जो है स्टडी पे फोकस करता है कि बच्चा पढ़ लेता है, बस पढ़ते रहो पढ़ते रहो पढ़ते रहो, ठीक है। बच्चे ने एमए कर लिया, बीए कर लिया, एमफिल कर लिया, पीएचडी कर लिया, ठीक है। अब क्या होगा, फिर भी वो बच्चा जो है वो स्टूडेंट अब सरकार के ऊपर, गवर्नमेंट के ऊपर निर्भर है कि वो सरकार उसको जो है जॉब प्रोवाइड करे, ठीक है। तो अगर अगर बात यही मैं फॉरेन कंट्रीज़ की बात करूँ, जो उनके यहाँ क्या शिक्षा प्रणाली है, उनके यहाँ शिक्षा प्रणाली है कि बच्चे को शुरू से ही स्किल डेवलपमेंट के कोर्सेज करवाए जाते हैं। उसका जो जिस फील्ड में इंटरेस्ट होता है उस फील्ड में जो है उसको वही चीज़ पढ़ाया जाता है। तो इससे क्या होता है, उसके जो स्किल डेवलपमेंट है वो बहुत अच्छे तरीके से होता है, बच्चे का पूरा सर्वांगीण विकास होता है, मीन्स जो है टोटल डेवलपमेंट होता है, ठीक है, ओवरऑल डेवलपमेंट होता है। तो उससे बच्चा क्या होगा कि उसको गवर्नमेंट के ऊपर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा कि गवर्नमेंट हमको जब जॉब प्रोवाइड करे तभी हम जो है जॉब मिले, ठीक है। लेकिन हम लोगों के क्या, हम लोगों के यहाँ क्या सिस्टम है कि बच्चा सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट कर लिया, पीएचडी कर लिए, अब बैठे हैं, ठीक है, अब बैठे हैं कि भैया गवर्नमेंट जो है कोई वैकेंसी वैकेंसी निकाले तो जो है हम जॉब मिल सके हमको, ठीक है। और यही चीज़ अगर विदेशों में देखा जाए, फॉरेन कंट्रीज़ में देखा जाए, तो वहाँ क्या है कि बच्चा अपने आप आत्मनिर्भर हो जाता है। इस तरीके से वहाँ एजुकेशन प्रोवाइड किया जाता है। वहाँ का जो एजुकेशन सिस्टम है वो स्किल डेवलपमेंट के ऊपर ज़्यादा फोकस करता है। तो वही चीज़ यहाँ पे किया जाता है। सिक्स टू एट से हमारे यहाँ जो स्किल डेवलपमेंट पे जो है ज़्यादा फोकस कर किया जाएगा, ठीक है। जैसे इसमें अगर बात की जाए तो कंप्यूटर कोडिंग हो गया, बच्चे को सिखाया जाएगा, ठीक है, प्रोग्रामिंग सिखाया जाएगा। ये देखिए, ये इस स्टेज में कंप्यूटर कोडिंग हो गया, प्रोग्रामिंग हो गया, और जो है तरह तरह के मतलब स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज सिखाए जाएँगे, यहीं से सिखाना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट जो फोर इयर्स होगा उसमें क्या होगा कि ये नाइन टू ट्वेल्थ, ठीक है। अभी हमारे यहाँ क्या है कि टेंथ में एक बोर्ड होता है और ट्वेल्थ में एक बोर्ड होता है, ये सिस्टम को हटा दिया गया, ठीक है। इस सिस्टम को हटाने के बाद जब 9 से और ट्वेल्थ तक का, नाइन टू ट्वेल्थ क्लास तक, यहाँ पे अब एग्जाम्स जो होंगे वो सेमेस्टर वाइज होंगे, ठीक है। हर सिक्स मंथ पे एक सेमेस्टर होगा, ठीक है, सेमेस्टर वाइज हो गए, और लास्ट में इसके सारे मार्क्स को जोड़ के पूरा मार्कशीट तैयार किया जाएगा, ठीक है। तो मतलब बोर्ड वाला जो झंझट था वो खत्म हो गया है। अब हर छः महीने पे क्या होगा, हर सिक्स मंथ पे जो है एग्जाम होंगे, ठीक है। ये चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और कौन-कौन से पॉइंट हैं, कौन-कौन से बदलाव जो है किए गए हैं, ये देखिए, ठीक है। एक चीज इसमें इंपॉर्टेंट चीज है, मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो अभी तक हम लोग M H R D, M H R D इसका जो मिनिस्ट्री है उसको हम लोग ministry of human resource development बोलते हैं, ठीक है। इसके जो इस समय मिनिस्टर हैं वो हैं डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक, ठीक है। ये इस समय हमारे एमएचआरडी मिनिस्टर थे, लेकिन अब क्या हुआ कि ये एमएचआरडी को ख़त्म कर दिया गया है, इसका नाम चेंज कर दिया गया है। इसका अब नाम क्या है, वो है शिक्षा मंत्रालय, मीन्स शिक्षा मंत्रालय, और उसके जो मिनिस्टर हैं वो अब हमारे हो गए शिक्षा मंत्री, ठीक है। तो इसका नाम चेंज कर दिया गया है। और इस ये थोड़ा क्रिटिसाइज भी हो रहा है कि नाम चेंज करने से कुछ चीज़ें बदलती नहीं है। जैसे हमारे यहाँ पहले योजना आयोग था, प्लानिंग कमीशन था, उसको नाम चेंज करके नीति आयोग कर दिया गया, तो चेंज चेंजेस हुए, नाम चेंज हो गया, लेकिन कुछ चीज़ें जो बेहतर होना चाहिए था वो उस तरीके से नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो इस वजह से बोल रहे हैं लोग कि जो है नाम चेंज करने से कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है, काम भी करना चाहिए। तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा कि अब जो है शिक्षा मंत्रालय हो गया और वहाँ के जो मंत्री हैं वो शिक्षा मंत्री जी हैं, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ लेते हैं। आगे बात अगर इंपॉर्टेंट की बात की जाए, अगर हायर एजुकेशन की बात की जाए, हायर एजुकेशन में क्या है, अच्छा बात एक चीज़ और मैं कर लेता हूँ यहाँ पे। अब देखिए ये जैसे अब ट्वेल्थ में बच्चा पास हो गया, ठीक, अब देखिए ट्वेल्थ में बच्चा पास हो गया तो उसको एक क्या होगा, अभी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा, सभी के लिए ये कंपलसरी है, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा, ठीक है। उसका मार्क जो है यहाँ पे जुड़ेगा, ठीक है, उसके मार्क्स जो हैं यहाँ पे जुड़ेंगे, ठीक है। तो ये सारे बच्चों के लिए कंपलसरी है। फिर उसके बाद में अपने अपनी यूनिवर्सिटी, अपने अपने कॉलेज जो है अलग से एंट्रेंस टेस्ट लेंगे, ठीक है। उसके आधार पे बच्चे, बच्चे का जो एडमिशन होगा यूजी में, पीजी में जो है एडमिशन होगा, ठीक है। तो यूजी में एडमिशन के लिए बच्चे को पहले सी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा, उसके मार्क्स उसके उसमें जुड़ेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में अपने यूनिवर्सिटी और कॉलेज के एग्जाम जो एंट्रेंस एग्जाम होंगे उसको देने पड़ेंगे, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। आगे हम लोग बढ़ते हैं हायर एजुकेशन पे। हायर के एजुकेशन की अगर बात की जाए तो अभी तक क्या था, जो जी आर था हमारा, ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो था, वो था 25.8 परसेंट, ठीक है। इसको बढ़ाने के लिए जो है इस कमेटी ने रिकमेंडेशन दिया था। अब कमेटी का जो रिकमेंडेशन था वो था 25.8 से बढ़ा के इसको 50 परसेंट दो तक कर दिया जाए, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा कि जी आर मतलब ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो, जो इनरोलमेंट होता है हायर एजुकेशन में, हायर स्टडीज़ के लिए, वो जो है 25.8 है इस समय, और उसको बढ़ा के 50 परसेंट करने का लक्ष्य रखा गया है 2035 तक, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, फाइनेंसिंग एजुकेशन की अगर बात की जाए तो इसमें क्या है, अभी तक हमारे पास जो जीडीपी का जो शिक्षा के ऊपर जो खर्चा होता है वो है टोटल जीडीपी का 1.7 परसेंट खर्चा होता है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या है कि अब 6 पॉइंट टोटल जीडीपी का खर्चा एजुकेशन के ऊपर होगा, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी आप लोग जो है समझ लीजिए। आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे हमारे पास है और कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो इस शिक्षा नीति में हैं। अदर पॉइंट्स को अगर हम लोग देख लेते हैं एक तरीके से पॉइंट वाइज, मैंने इस यहाँ पे जो इसका पूरा सार निकला है इस शिक्षा नीति का, उसको मैंने यहाँ पे पॉइंट वाइज आप लोगों को बताने की कोशिश मैं कर रहा हूँ, सिंपल लैंग्वेज में बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप पॉइंट वाइज समझ लीजिए कि कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसमें जो चेंजेस हुए हैं। पहली पॉइंट जो हमारे पास है multiple entry and exit system, ठीक है, क्रेडिट ट्रांसफर, ठीक है। इसकी बात अगर इसको समझाने के लिए मैं आप लोगों को बताऊं कि जैसे अभी तक क्या था, जैसे कोई बच्चा ट्वेल्थ के बाद जो है बीए करना चाहता है, ठीक है, अब उसने एक साल बीए किया, ठीक है, अब क्या हुआ कि उसका मन चेंज हो गया, अब वो बीए नहीं करना चाहता है, कोई और कोर्स करना चाहता है, वो बीटेक करना चाहता है, ठीक है। तो अभी तक क्या था कि जो एक साल वो बच्चा बीए किया था उसका वो अगर वो छोड़ेगा तो वो एक साल बर्बाद हो जाएगा, ठीक है, कोई मतलब का नहीं रहेगा, समझे आप। और या फिर ये स्ट्रीम चेंज नहीं कर सकता, बीए है तो बीटेक नहीं कर सकता। ये सारे जो झमेले थे ये सारे झमेले हटा दिए गए हैं। कोई भी बच्चा कोई भी जो है स्ट्रीम चुन सकता है, कोई भी बच्चा एक साथ अकाउंट्स भी पढ़ सकता है, साइंस भी पढ़ सकता है और क्या कहते हैं आर्ट्स भी पढ़ सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो थी उसको हटा दिया गया है। तो और जो ये एक साल जैसे इसका हुआ है, इसको अगर चेंज कर रहा है तो ये एक साल इसका बर्बाद नहीं जाएगा, ठीक है। एक साल जो इसका है ये, ये इसको, इसके लिए जैसे एक साल अगर कोई बच्चा एक साल में छोड़ देता है तो उसको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। दो साल अगर पढ़ने के बाद कोई बच्चा अगर छोड़ देता है तो उसको डिप्लोमा दिया जाएगा। तीन साल अगर वो बच्चा तीन साल पूरा कंप्लीट करता है तो उसको डिग्री दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग समझ लीजिए कि एक साल बाद अगर छोड़ देता है तो उसको सर्टिफिकेट, दो साल बाद अगर छोड़ता है तो डिप्लोमा, तीन साल में अगर कंप्लीट करता है तीन या चार साल में तो उसको डिग्री दे दी जाएगी, ठीक है। ये चीज़ बहुत अच्छी चीज़ है कि पहले क्या होता है कि बच्चा अगर नहीं पढ़ना चाहता है, उसकी रुचि नहीं है उस फील्ड में, तो वो जो है उसको छोड़ सकता है, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से ये बहुत अच्छी चीज़ है। दूसरा हमारे पास क्या है कि private and government universities are same pattern of curriculum, ठीक है। तो अभी तक क्या था कि प्राइवेट गवर्नमेंट ये अलग अलग अपना पढ़ाते थे, लेकिन अब क्या है कि एक देश एक शिक्षा नीति, ठीक है, एक देश एक कोर्स, ठीक है, तो इस पे फोकस किया गया है। मतलब सारे यूनिवर्सिटी प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो या कुछ भी हो, ठीक है, उनके यहाँ सेम पैटर्न चलेगा, एक ही शिक्षा व्यवस्था लागू की गई है, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ लेते हैं। Up to fifth standard education focus on her local language, ठीक है, पांचवी तक हमको जो है अपने मातृभाषा पे फोकस करना रहेगा, ठीक है, मातृभाषा पे पढ़ाया जाएगा, पांचवी तक मातृभाषा का यूज किया जाएगा एजुकेशन में, ठीक है, ये बहुत अच्छी बात है। अभी तक हमारे क्या हमारे यहाँ क्या था कि जो है लोग इंग्लिश पे ज़्यादा फोकस करते थे, लेकिन वो चीज़ अब हट गई है, ठीक है। अपने पांचवी तक बच्चा जो है अपने मातृभाषा को सीखेगा और अब हमारे यहाँ त्रिभाषीय प्रणाली लागू होगी, ठीक है। त्रिभाषीय मीन्स हिंदी, इंग्लिश और एक रीजनल लैंग्वेज, ठीक है। तो इसको आप लोग जो है ध्यान में रखिएगा, ये भी एक चेंज है इसमें। आगे हम लोग बढ़ लेते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है हमारे पास। फिर है nine to twelfth standard exam will be conducted on semester basis, जो मैंने आप लोगों को बताया कि नौ से बारह तक अब सेमेस्टर एग्जाम होंगे, ठीक है। फिर है marks of extra curricular activities are also added to their marksheet, ठीक है। जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज हैं उनके भी मार्क्स जो है उनके मार्कशीट में स्टूडेंट के जोड़ा जाएगा, ठीक है। एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट ये स्थापित किया जाएगा। Academic bank of credit means जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया कि कोई बच्चा है वो बीटेक कर रहा है, ठीक है, अब एक साल उसने बीटेक कर लिया, ठीक, उसका मन चेंज हो गया, वो अब बीटेक नहीं करना चाहता, कोई और कोर्स जो है करना चाहता है, तो एक साल उसका जो होगा, जो उसकी एक्टिविटीज़ थी, ठीक है, इन सारे इसके जो क्रेडिट्स थे इसको डिजी लॉकर में, ठीक है, डिजी लॉकर होगा, उसमें जो है संभाल के रखा जाएगा और इसका यूज जो बच्चा है वो अपने आगे वाले फ्यूचर में जॉब के रिगार्डिंग कर सकता है, किसी भी के रिगार्डिंग जो है उसको अगर ज़रूरत पड़ती है तो वो उसका यूज़ कर सकता है। ये बहुत अच्छी चीज़ है। आगे हम लोग बढ़ लेते हैं। आगे अगर बात किए करें हम लोग तो the educational institution has option to run online programmed and distance learning program, ठीक है। ये चीज़ है कि जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है वो जो है ऑनलाइन प्रोग्राम और जो है डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम के लिए उनके पास ऑप्शन है, वो चाहे ऑनलाइन प्रोग्राम चला सकते हैं या डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम जो है चला सकते हैं, ठीक है, उसके लिए उनके पास ऑप्शंस रहेगा, ठीक है। अब क्या है, ethical and constitutional values are part of curriculum, ठीक है। तो ये बात हुई एथिकल मीन्स नैतिक, ठीक है, ये देखिए तो नैतिकता और संवैधानिक मूल का जो है वो पाठ्यक्रम में जो है प्रमुख हिस्सा होंगे, ठीक है? जो ये एथिकल वैल्यूज़ और कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ जो हैं, ये करिकुलम के पार्ट होंगे, ठीक है? ये चीज़ें भी करिकुलम में रहेंगी। एथिकल वैल्यूज़ और कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ मीन्स नैतिकता और संवैधानिक मूल, ठीक है? ये दोनों आ, मतलब ये दोनों चीज़ जो है उसमें करिकुलम में स्टूडेंट के रहेंगी। आगे हम लोग I think आप लोगों को एकदम क्लियर होगा है ये सारे पॉइंट्स आप लोगों ने समझ लिया होगा कि इस जो मौजूदा जो नई इकोनॉमी नई एजुकेशन जो पॉलिसी आई है उसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, ठीक है? कौन कौन से चेंजेस हुए हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे हमारे पास है जो अगर हम ये देख लेते हैं यूजीसी, यूजी और पीजी में एडमिशन का क्या क्राइटेरिया है, मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है कि उसमें कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा, ठीक है, उसके बाद यूनिवर्सिटी और कॉलेज का अपना एंट्रेंस टेस्ट होगा, ठीक है। और अब क्या होगा कि कोई स्टूडेंट यूजी में फेल नहीं हो सकता, क्योंकि अभी क्या है, अब क्या हो जाएगा कि जैसे एक बच्चा फ़र्स्ट ईयर में फेल हो गया तो उसको सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर पास करने के बाद उसको फ़र्स्ट ईयर का एग्जाम वो फिर से दे सकता है। अगर फिर फेल हो गया तो फिर से दे सकता है, मतलब जब तक वो पास नहीं होगा तब तक वो एग्जाम दे सकता है, ठीक है। तो इस हिसाब से यूजी में कोई फेल नहीं हो सकता। आगे हम लोग बढ़ते हैं। आगे अगर बात करें टीचर ट्रेनिंग, ये हमारे टीचर भाइयों के लिए कुछ जो है देख लेते हैं कि for teacher recruitment and training के लिए क्या इसमें नई शिक्षा नीति में क्या प्रावधान दिया गया है। पीआरटी, जेआरटी, टीजीटी और पीजीटी के लिए अलग से जो है कमीशन बनाया जाएगा, ठीक है। जो पीआरटी है, पीआरटी, जेआरटी, टीजीटी और पीजीटी तीनों के लिए अलग अलग आयोग बनाया जाएगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट हमारा है TET and BEd are compulsory, ये दोनों कंपलसरी हैं, ठीक है। और डीईएलईडी जो है, जो अभी तक हमारे इसमें था, ये खत्म कर दिया गया है, ठीक है। डीएलएड जो है वो खत्म कर दिया गया है। फिर इसमें क्या है, इंटरव्यू भी होगा, ठीक है। और जो पीआरटी है इसमें कोई इंटरव्यू नहीं होगा, बाकी और सब में इंटरव्यू भी होगा, ठीक है। After job time to time exam are conducted for the assessment of teacher. अभी क्या हमारे यहाँ शिक्षा प्रणाली है कि एक बार गवर्नमेंट टीचर हो गया कोई, ठीक है, उसके बाद में वो एकदम राजा हो गया, ठीक। अब वो वो पढ़ाए ना पढ़ाए या उसको आता है कि नहीं आता है, टाइम टू टाइम उसका असेसमेंट किया जाएगा, ठीक है। अगर एक बार अगर जो है जॉब मिल गई टीचर की, उसके बाद में time to time exam conduct किए जाएँगे, उसी एग्जाम के बेसिस पे आगे जो है टीचरों का प्रमोशन किया जाएगा, ठीक है। तो प्रमोशन के लिए उस एग्जाम को कंडक्ट किया जाएगा, उसी के बेसिस पे आगे टीचर का प्रमोशन किया जाएगा, ठीक है। अभी क्या है सिस्टम कि अभी एक बार अगर नौकरी पा गए, ठीक है, तो वो राजा हो गए। अब उनको क्या है कि बच्चा पढ़ रहा है नहीं पढ़ रहा है उनसे कोई मतलब नहीं, उनका सिर्फ और सिर्फ पैसा मिल रहा है तो मिल रहा है, अपना जो है मज़े से हैं, ठीक है। और उनका जो ये चीज़ें जो इसमें आई है नई शिक्षा नीति में कि उनका असेसमेंट होना चाहिए कि भाई उनको आ रहा है, जैसे जैसे जो है समय बदल रहा है उसके हिसाब से जो है टीचर अपने हिसाब से वो अपने को अपग्रेड कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है? वो बच्चों को किस हिसाब से शिक्षा प्रोवाइड कर रहे हैं, अब उनको खुद ही नहीं आता तो बच्चों को कैसे अपग्रेड करेंगे, ठीक है? तो इस हिसाब से ये चीज़ बहुत अच्छी चीज़ है कि टाइम टू टाइम टीचर का जो है असेसमेंट किया जाएगा, ठीक है? मेरे हिसाब से ये चीज़ बहुत अच्छी चीज़ है। तो I think आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि जो मौजूदा शिक्षा प्रणाली है उससे इतर जो ये नई शिक्षा प्रणाली आई है इसमें कौन-कौन से चेंजेस हुए हैं। तो प्लीज़ आप इन सारे पॉइंट्स को अगर स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो आप इस पॉइंट को जो है नोटिस कर लीजिए, इन पॉइंट्स को जो है आप कंसीडर कर लीजिए, आपके लिए बहुत बेनिफिट जो है बेनिफिशियल होंगे, ठीक है। तो I think मैं इस नई शिक्षा प्रणाली को आप लोगों को मतलब बेहतर तरीके से और सिंपल भाषा में आप लोगों को बताने की जो है कोशिश किया हूँ। तो आप लोग जो है इसको एक बार अगर कुछ समझ में नहीं आया होगा किसी पॉइंट के रिगार्डिंग आपको जो है अगर कोई क्वेरी है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से आप जो है इस चैनल से जुड़िए रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और आगे की हमारे जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम लोग जो है अपने N T A U C NET J R F paper two commerce के रिगार्डिंग जो है क्लास करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और अपनी जो है स्टडीज़ को कंटिन्यू रखिए, अच्छे से आप लोग पढ़िए। Take care, bye bye.